Hello everyone, welcome to Boson Meditech and I am Ravinder Pathak. Guys, आज मैं आपको बताऊंगा M B B S study in Russia के क्या क्या खर्चे हैं। जब आपको पैकेज दिया जाता है फर्स्ट ईयर का या पूरे एंटायर कोर्स का, किस मेडिकल यूनिवर्सिटी का क्या पैकेज है, आपको ये जरूर देखना है कि जो जो मैं आज खर्चे आपको बताऊंगा उसका ब्रेकअप है या नहीं है, या फिर आपसे हिडन रखा गया है। मैं हिडन चीज़ें भी बताऊंगा, जो हिडन खर्चे हैं वो भी आपको एक्सप्लेन करूंगा, ताकि आप अपना एक बजट, जो भी आपका बजट है पच्चीस से छब्बीस लाख या तीस बत्तीस लाख पैंतीस लाख, जिस भी बजट की आप यूनिवर्सिटी सर्च कर रहे हैं उस बजट में वो यूनिवर्सिटी एक्चुअली है या नहीं है। क्योंकि वैसे भी आप जब किसी यूनिवर्सिटी को चूज़ करते हैं, आप किसी कंट्री में जाते हैं, तो छः साल का अगर कोर्स ड्यूरेशन है तो आपको समझना पड़ेगा कि छः साल में चीज़ें चेंज होंगी, डॉलर के रेट भी बढ़ेंगे, लोकल करेंसी के रेट भी बढ़ेंगे, तो वैसे भी आपका बजट एक से दो लाख ऊपर नीचे तो होता ही है। ऐसे में कई बार कई खर्चे ऐसे हैं जो आपसे हिडन रखा जाता है और आपका बजट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। और प्रॉब्लम तब आती है जब आपका बजट लिमिटेड है। काफ़ी बच्चे वैसे होते हैं जिनका एक लिमिटेड बजट होता है कि नहीं पच्चीस से छब्बीस लाख है, ऊपर नीचे एक दो लाख हुआ तो हम मैनेज कर लेंगे, लेकिन अगर ज़्यादा हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए गाइस ये जानना ज़रूरी है कि क्या क्या खर्चे हैं, क्या क्या हिडन खर्चे होते हैं और आप अपने कहाँ कहाँ पैसे सेव कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में जो हमारा तीन की पॉइंट है, लाइक क्या क्या खर्चे हैं, क्या क्या हिडन खर्चे होते हैं और कहाँ कहाँ आप अपने पैसे सेव कर सकते हैं। अगर गाइस अभी तक आपने हमारे इस चैनल Boson Meditech को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आप एडमिशन के लिए हमें डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पे। आप जिस भी यूनिवर्सिटी के बारे में जानना चाहते हैं, हम क्रिस्टल क्लियर सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, और हमारे प्रोसेसिंग फ़ी नॉमिनल है। अब स्टार्ट करते हैं गाइस क्या क्या खर्चे होते हैं। M B B S study in Russia first year से लास्ट ईयर तक जो भी आपके खर्चे हैं, ट्यूशन फीस होगा होगा ट्यूशन फी आप पे करेंगे first year to last year, hostel charges first year to last year आप पे करते हैं। इसके अलावा एवरी ईयर आपका वीजा एक्सटेंशन होता है, मेडिकल इंश्योरेंस होता है। ये वो खर्चे हैं जो आप first year to last year आप करेंगे। इसके ऊपर से आपका फूड होता है, छः साल आप रहेंगे, खाना खाएंगे, तो ये भी मेन खर्चा है क्योंकि एवरी ईयर आप एक लाख मिनिमम फूड पे लेके चले। ये वो पांच खर्चे हैं जो आपने first year to last year करना है। इसके अलावा अब और जो खर्चे हैं उसको देखना है, like first year first year में आप वन टाइम चार्ज पे करते हैं। आप ये जरूर देखें कि जो वन टाइम चार्ज आप पे कर रहे हैं, वन टाइम चार्ज में सारी चीज़ें हैं या नहीं है, वन टाइम चार्ज का ब्रेकअप आपको दिया गया है या नहीं। वन टाइम चार्ज में जो सर्विसेज आती हैं लाइक इमिग्रेशन क्लियरेंस या एयरपोर्ट ट्रांसफर, एयरपोर्ट टू आप यूनिवर्सिटी हॉस्टल पहुंचते हैं, सिम कार्ड या बैंक अकाउंट ओपन होना है, मेडिकल चेकअप जितने भी प्रकार के होते हैं वो सभी मेडिकल चेकअप इंक्लूड है। क्लियरली आप पूछ ले कि वन टाइम चार्ज में सारी चीज़ें इंक्लूड है या नहीं है, या फिर इसके अलावा भी हमें कुछ देना होगा। ये चीज़ें हो गई। इसके अलावा फिर इंडिया में आप फर्स्ट ईयर पे करते हैं कंसल्टेंसी चार्ज। कंसल्टेंसी चार्ज में आप ये जरूर देखें कि टिकट इंक्लूड है या नहीं है, because कुछ कंसल्टेंसी टिकट इंक्लूड करके आपको बताते हैं और कुछ नहीं बताते हैं। तो कंसल्टेंसी चार्ज में इन्विटेशन लेटर होता है, एडमिशन लेटर होता है, डॉक्यूमेंट्स अपोस्टाइल होता है और वीजा स्टैंपिंग होता है। ये खर्चे हैं इंडिया में जो मेन चार काम होने होते हैं आपके इंडिया में, वो वीजा, स्टैंपिंग है, कंसल्टेंसी चार्ज है, invitation letter, admission letter, documents apostille होना। इसके अलावा फिर टिकट का, टिकट का मैंने बोला देख लीजिए इंक्लूड है या नहीं है। तो ये वो खर्चे हैं जो M B B S study in Russia के आपके होते ही होते हैं। अब इन सभी खर्चों को जोड़ के आप अपना बजट कैलकुलेट करें और जो आपको पैकेज शेयर किया जा रहा है ये देखें कि सारे खर्चे उसमें लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ है, मेंशन है या नहीं है। अब इसके अलावा जो हिडन खर्चे होते हैं, लाइक गाइस ये जो खर्चे मैंने बताया ये यूनिवर्सिटी का हो गया या फिर आपके अपने हो गए, कंसल्टेंसी चार्ज हो गई, आप कंट्री में चले गए, ये तो होते ही होते हैं। कुछ और बातें हैं जिसका आपने ध्यान रखना है। आपका बजट लिमिटेड है, आप एक लिमिट बजट लेके चल रहे हैं कि पच्चीस छब्बीस लाख या तीस बत्तीस लाख जो भी आपका बजट है। ऐसे में आपने ये जरूर देखना है कि कुछ ऐसे खर्चे हैं जो आपको पता नहीं होते हैं, लाइक आपकी जो यूनिवर्सिटी है उसके बिल्डिंग्स कितने डिस्टेंस पे लोकेटेड है हॉस्टल से, क्योंकि आप हॉस्टल से अगर एकेडमिक बिल्डिंग जाते हैं और पाँच से सात किलोमीटर का डिस्टेंस है, दस किलोमीटर का डिस्टेंस है, जहां आपको टैक्सी लेके आना जाना पड़ रहा है, तो टैक्सी चार्जेस जो आप पे करते हैं वो सौ रूबल से लेके दो सौ रूबल्स तक हो सकते हैं और इतने होते हैं। अब ये भी देखें कि जो दूर लोकेटेड है बिल्डिंग्स, एकेडमिक बिल्डिंग जो हॉस्टल से काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस पे लोकेटेड है, वो कितना डिस्टेंस है और वीक में वहाँ पे आपको कितने टाइम जाना है। तो ये छोटे छोटे खर्चे आप कैलकुलेट करेंगे तब जाके आप एक अपना बजट सेट कर पाएंगे कि जो आपका बजट है उसमें यूनिवर्सिटी आपको मिल रही है। क्योंकि ये चीज़ें आपको ज़्यादातर लोग नहीं एक्सप्लेन करते हैं। जब मैं वहाँ पे जाता हूँ या मैं बच्चों से मिलता हूँ और सारी चीज़ें डिस्कशन होती है हमारी, तो पता लगता है कि छोटे छोटे भी ऐसे खर्चे हैं जो साल के पचास साठ हज़ार रुपये तो बच्चे ऐसे ही खर्च कर देते हैं टैक्सी में, बस में, ट्रैवलिंग में। अब छः साल में ढाई से तीन लाख रुपए तो ये भी बढ़ गए आपके, फिर डॉलर का रेट इंक्रीज हो रहा है, रूबल्स के रेट इंक्रीज हो रहे हैं, तो आप जहाँ आज के टाइम में पच्चीस छब्बीस लाख सत्ताईस लाख लेके चल रहे हैं, हो सकता है आपका कोर्स कंप्लीट होते होते वो तीस से बत्तीस लाख या तैंतीस लाख तक पहुंच जाए। तो काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनको फ़र्क नहीं पड़ता और वो मेंटली प्रिपेयर रहते हैं, लेकिन मैं स्पेशली उन बच्चों के लिए बोल रहा हूँ जो इन चीज़ों से अवेयर नहीं है, मेंटली प्रिपेयर होकर नहीं जाते, चीज़ें उनके लिए सरप्राइज होती है। तो केयरफुली आप ये सारी चीज़ें जो आपके खर्चे हैं, छोटे छोटे खर्चे भी कई हैं, इनको भी कैलकुलेट करें अगर आपका बजट लिमिट में है, अगर आप लिमिटेड बजट लेके चल रहे हैं। तो गाइस ये वो खर्चे हैं जो हिडन है, लाइक आपका पॉकेट मनी है, ये ट्रैवलिंग है, ये बाकी चीज़ें हैं। तो ये हो गए सारे खर्चे। इन सारे खर्चों को आप ज़रूर कैलकुलेट करें और जो भी कंसल्टेंट आप चूज़ कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आपको बताएं और एक्सप्लेन करें, तब आप आगे जाके एक परफेक्ट बजट कैलकुलेट कर पाएंगे। अब लिमिटेड बजट है आपका, मान लीजिए कि आप पच्चीस से छब्बीस लाख या सत्ताईस लाख की बजट की कोई कॉलेज सर्च कर रहे हैं और आपको बताया जा रहा है कि इस कॉलेज में इंक्लूडिंग एवरीथिंग आपका छब्बीस लाख या सत्ताईस लाख है, तो ऐसे में कई बार आपका पाँच से छः लाख बढ़ जाता है हॉस्टल को लेके। और ये क्यों, आप समझिए, सभी यूनिवर्सिटी जो लो बजट की है उसके हॉस्टल इतने अच्छे नहीं हैं जहां आप छः साल रह सकते हैं। तो ये भी आपने देखना है कि आपका अगर बजट लिमिटेड है, स्पेशली उन बच्चों के लिए जिनका बजट बहुत ज़्यादा नहीं है, पाँच से छः लाख आप बजट, अगर जो बजट आप अभी लेके चल रहे हैं, मान लीजिए आप पच्चीस से छब्बीस लाख का बजट लेके चल रहे हैं और आप तीस बत्तीस हो गया तो आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में आपने केयरफुली ये ज़रूर देखना है कि जो लो बजट की यूनिवर्सिटी आप सिलेक्ट कर रहे हैं वहाँ हॉस्टल फैसिलिटी कितनी अच्छी है, आप हॉस्टल में छः साल रह सकते हैं या नहीं रह सकते हैं। अब हॉस्टल ऐसी आपको मिली जहां आप फर्स्ट ईयर चलो जैसे तैसे रह लिए, उसके बाद आपको अपार्टमेंट या फ्लैट में मूव होना पड़ रहा है, तो फिर आपका एक से सवा लाख हर साल अपार्टमेंट या फ्लैट का रेंट देना होगा, जो कि हॉस्टल से बहुत ज़्यादा महंगा है। हॉस्टल में आप बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, दस हज़ार रूबल्स पे करते हैं ईयरली, लेकिन अपार्टमेंट या फ्लैट में आप चार सौ पाँच सौ डॉलर मंथली पे करते हैं। तीन चार बच्चे मिलके रहते हैं, हर बच्चे के शेयर एक सौ पचास डॉलर मिनिमम आता ही है। तो आप समझ लीजिए कि जहां एक साल का आप हॉस्टल में पे कर रहे हैं वहां महीने में आप पे कर रहे हैं, तो ऐसे में आपका बजट पाँच से छः लाख इंक्रीज हो जाता है। तो ये ज़रूरी है, अफोर्डेबल बजट है या कोई भी यूनिवर्सिटी आप सिलेक्ट कर रहे हैं, और अगर आपका बजट उस यूनिवर्सिटी को लेकर लिमिटेड है तो आपने हॉस्टल फैसिलिटी ज़रूर देखना है। इसके अलावा गाइस एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखें, कई बार आपको पूरा पैकेज दिया जाता है, फर्स्ट ईयर का ये पैकेज है या सिक्स ईयर का टोटल पैकेज ये है। जब आपको पैकेज मिलता है तो ये जितने भी खर्चे मैंने बताए इनका ब्रेकअप ज़रूर देख लें, ऐसा ना हो वहाँ पहुँचने के बाद आपसे और पैसे मांगे जाए। और आपको कोई अगर ये कहता है कि पूरा सिक्स ईयर का आप एक साथ पेमेंट करते हैं तो आपके दो से ढाई लाख रुपए सेव हो जाते हैं। तो ऐसे में आप जो भी ये आपको कह रहा है, अब आप छः साल का दे रहे हैं एक साथ या ईयरली दे रहे हैं, ये आपका डिसीजन है। लेकिन डिसीजन लेने से पहले ये ज़रूर चेक कर लें कि जो आपसे ऐसा कह रहा है वो बंदा रिलायबल है या नहीं है। ऐसा ना हो कि आप उसको एक साथ छः साल का पैसा पूरा दे दिए हो, एक दो साल पे करने के बाद उसका कुछ पता ही ना हो और फिर आप दोबारा सारे खर्चे, दोबारा अपनी पेमेंट, ट्यूशन फी और आपको करना पड़ रहा हो। तो केयरफुली डिसीजन ले। अगर कोई आपसे पैकेज दे रहा है फर्स्ट ईयर में या फिर आपको सिक्स ईयर का टोटल पैकेज एक साथ कोई दे रहा है जहां आपको दो से तीन लाख रुपए सेव करने की बोल रहा है, तो ऐसे डिसीजन लेने से पहले अच्छे से सोचे, समझे और फिर डिसीजन ले। इसके अलावा अब हम पैसे कहाँ कहाँ सेव कर सकते हैं। आप पैसे सबसे पहले इंडिया में कंसल्टेंसी चार्ज में सेव कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो कंसल्टेंसी चार्ज बहुत ज़्यादा पे कर देते हैं, क्योंकि कंसल्टेंसी चार्ज रीजनेबल होना चाहिए, नॉमिनल होना चाहिए। लेकिन कई बार तो ऐसे होता है कि ट्यूशन फीस मान लीजिए दो लाख है किसी यूनिवर्सिटी की या ढाई लाख है, आप कंसल्टेंसी चार्ज ही दो ढाई लाख रुपए पे कर रहे हैं, डेढ़ लाख मिनिमम एक लाख पे कर रहे हैं। तो ऐसे में आपका बजट बहुत ज़्यादा नहीं है। आप फर्स्ट ईयर में वन टाइम चार्ज पे कर रहे हैं, टिकट, वीज़ा या बहुत सारे खर्चे हैं आपके, शॉपिंग भी करना है, उसमें अगर आप कंसल्टेंसी चार्ज भी बहुत ज़्यादा पे कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप पे बर्डन आता है। वन टाइम चार्ज में आप सेव कर सकते हैं। वन टाइम चार्ज आप देखिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि वन टाइम चार्ज रीजनेबल ये जितने हैं उससे ज़्यादा हो रहे हैं। इसके अलावा आप ये ज़रूर देखिए कि जिस भी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं फर्स्ट ईयर मैथ्स मैंडेटरी है, चलिए मान लेते हैं, लेकिन सेकेंड ईयर से अगर आप हॉस्टल में रहते हैं तो आपके पास ऑप्शन हो कि आप मैथ्स ज्वाइन करना चाहे तो करें, अदरवाइज सेल्फ कुकिंग कर सकते हैं। Because self cooking करके बच्चे अपने चालीस पचास हज़ार रुपये नॉर्मली ईयरली सेव कर लेते हैं। तो ये छोटे छोटे बातें हैं वन टाइम चार्ज को लेके, कंसल्टेंसी चार्ज को लेके या मैथ्स को लेके, सेल्फ कुकिंग को लेके, जहां आप अपने पैसे सेव कर सकते हैं। तो I hope guys ये जो भी बातें मैंने आपको बताई आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव हो। अगर आप जेन्युइनली चाहते हैं कि आपके पैसे बचे, आपके रीजनेबल चार्ज में एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो, जो भी यूनिवर्सिटी आप सिलेक्ट कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी के बारे में सारी चीज़ें आपको पता हो, सारे खर्चे पता हो, तो आप हमें एडमिशन के लिए चूज़ कर सकते हैं। हमें नीचे दिए गए नंबर पे आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं एडमिशन के लिए। और गाइस कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.